अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि पिछले किस्तों में आपने देखा कि मेरे साथ तबस्सुम थे, इन्होंने बहुत सी बातें की। तो बहुत से दोस्त पूछ रहे थे कि कहानियों वाला सीज़न कब आएगा, तो आज हम पहला एपिसोड इसका शूट कर रहे हैं। मेरे साथ बैठे हुए हैं तबस्सुम। इन्होंने मुझे एक बहुत ही दिलचस्प कहानी बताई थी कि जब ये झटपट में पढ़ा करते थे डेरा अल्लाह यार में आ, मद, एक मदरसे में पढ़ा करते थे, तो वहाँ पे जब शाम के वक्त ये खाना लेने गए तो इन्होंने जिन देखा था, पता नहीं जिन या कोई डायन थी, वो इन्होंने देखा था। तो उसका क्या राज है और क्या कहानी है वो बताइए आप थोड़ा।
ये बच्चे यकीन नहीं करेंगे हमारी कहानियों पर, वैसे हम हाँ झूठ हम नहीं बोलते हैं वैसे।
ये सब दोस्त देख रहे हैं, ग्रुप वाले सब।
ये कहानी बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग मतलब अच्छा कहानी है, ऐसे कोई मतलब इसमें झूठ की कोई गुंजाइश नहीं है। हाँ हम तो छोटे थे, हमको याद है वो जहन अभी तक, वो जो मतलब औरत थी वो झूठ बोले ना बोले, हम हमें उनसे क्या मतलब शिकवा, उसने जो कहा हमने वो सुना।
बिल्कुल।
अब हम
उसने झूठ बोला तभी तो हम आज आपको सुना रहे हैं।
<laughs> मतलब आपको सुना जो झूठ बोला या सच बोला वो उसका।
हाँ वो पता नहीं है। तो कहानी आप कंटिन्यू कीजिए, क्या हुआ था, आप कहाँ थे?
हाँ कहानी आपका हाँ झटपट में छोटे थे, बस दस दस बारह साल के थे हम।
झटपट में थे आप
मदरसों में ऐसे घूम रहे थे गलियों में अंदर, ये अंधेरी रात थी, साढ़े आठ आठ गर्मियों के साढ़े आठ बजे हुए थे।
रात के?
हाँ समझे ना।
क्योंकि गर्मियों में अक्सर लोग देर मतलब आप जाते होंगे।
रोड हाँ वो शहर वाले ऐसे लोग हैं, वो रोटी देर पकाते हैं, या सुबह हो या शाम, रोटी मतलब देर पकाते हैं, ये शहर वाले ऐसे लोग हैं, समझे रहे हो ना।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी हाँ।
इनके कोई दफातर का मसला होता है, कोई मतलब देर खाते हैं रोटी।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
फिर तो हम साढ़े आठ बजे हुए थे, ये गली मतलब सुनसान गली है, ऐसे गटर नाले,
आप जा रहे हो मदरसे के लिए खाना लेने।
खाना लेने खा मतलब मगरिब के पास निकलते हैं, मतलब ऐसे बहुत ही घरें होती दो, दो तीन चार घरें नहीं होती हैं, तीस से चालीस घरें होती।
हाँ मोहल्ला है बड़ा।
मोहल्ला है, कभी किसी का तैयार नहीं होता, बैठ जाते हैं वैसे, समझ रहे हो ना।
फिर क्या हुआ आपके साथ?
तो हम जा रहे थे वैसे ही, मतलब एक गली में जा रहे थे, सुनसान गली था, ना बिजली थी ना ही कोई मतलब ये कोई रोड अच्छा था गली में, वो भी रोड भी अच्छा नहीं था, क्योंकि वहाँ पर गटर नाले सारे खुले हुए थे, समझ रहे हो ना।
हाँ आई सी।
फिर हम जा रहे थे, वहाँ पर कुत्ते भी बहुत होते थे, हम डर डर के डर डर के, ऐसे नहीं कि बस चलते जाए, हाँ डर डर के चलते हैं हमेशा।
अच्छा।
वो गली इतना ख़तरनाक गली था कि बस हमारी तो मतलब पेशाब ही निकल जाती थी, ऐसी गली थी। फिर हम जा रहे थे वैसे ही, तो एक घर से निकले, दूसरे घर, तीसरे घर, एक घर, वो आखिरी वाला घर भी आखिरी वाला था हमारा। शहर मतलब इतना नज़दीक था यहाँ से, वो पेड़ देखो शहर का वो रोशनाई नज़र आ रहा था अभी तक, मतलब गली से ऐसे जा रहे हो ना शहर, वो उस्ताद रोड होता है सोबतपुर का, वो नज़र आ रहा था, समझ रहे हो।
हाँ बिल्कुल।
वो आखिरी घर था हमारा, हम उसमें गए बैठे थोड़ा, घर वाले शायद थोड़े नहीं थे, एक दो तीन थे, उन्होंने रोटी वगैरह किया। फिर हम बैठे हुए थे, मतलब रोटी बना रहे थे, अचानक से कोई मतलब स्कूटर वाले आए, वो घर वाले मतलब दूसरे आ गए उसी टाइम, उसी टाइम आ गए, हम बैठे हुए थे।
समझ बैठे हुए थे तो वहाँ उसने गेट छोटा था ना उसका, गली भी छोटा था गेट, उसने मतलब कि वो औरत थी ना, दो थी या एक था, शायद दो थी, वो बाहर खड़ी हुई, समझे ना। पहले उसने स्कूटर लाया मतलब वो बाहर खड़े हुए थे, आ रही थी मतलब गेट थोड़ा छोटा था, वो पहले स्कूटर थोड़ा फंस गया था वहाँ पर।
आदमी स्कूटर पे अकेला था, आप स्कूटर के पीछे से दो औरतें आ रही थी,
औरत उसी मतलब स्कूटर पर थी।
पर उतर गई वो, उसने स्कूटर अकेले गुजरा।
हाँ उतर गई वो। हाँ मतलब घर के अंदर गुजारा मतलब गली छोटा था ना।
अच्छा अच्छा अच्छा, फिर फिर आप घर के अंदर थे, वो औरतें भी घुस रही थी, लड़के मतलब वो आ रहे थे, आदमी भी आदमी भी आ रहा था,
हम घर के अंदर थे। हाँ वो ना पहले थोड़ा स्कूटर फंस गया था, इसलिए मतलब वो पीछे से मतलब औरत पीछे थी दोनों। वो ऐसे ही तो हमारे मतलब मुझे, मैं, उसने स्कूटर लाया, भागते हुए पीछे से औरत आई।
दो औरतें।
हाँ दो ही, वही थी मतलब औरत उसी लड़के की थी जो बाइक लाया था अंदर। शहर गए हुए, शहर गए हुए थे वो।
फिर क्या हुआ?
मतलब जैसे ही वो भागते हुए चिल्ला, चिल्लाती हुई आई, डायन है डायन है डायन है, हम भी डर गए। हम यार वैसे सुनते थे इस गली में कि डायन है, सुनते थे हम, यार तो ये किन बताते हैं। फिर हम डरते इसलिए आ रहे थे, समझ रहे हो ना। कभी वो बड़ा दरख्त भी था उस घर के नीचे, उसी के ऊपर जो पतंग वगैरह होते थे ना, कभी कभी ऐसे हिलते थे वे हवा की वजह से, फिर हम उससे, उनसे भी डरते थे इसी वजह से। फिर वो कह रहे थे कि डायन है डायन है, फिर हम तो उसी घर में सहम गए, समझ रहे ना। वो थोड़ा माई औरत थी, उसने रोया रोया, उसने कहा डायन देख लिया है, वो मारेगा, वो ऐसा वैसा। फिर हम भी ऐसे खामोश बैठे हुए थे, उसने हमको रोटी दिया, फिर भी हम बैठे हुए थे। फिर मतलब उसने पूछा कि आप जा क्यों नहीं रहे, हमने कहा था हम दो लड़के थे, हम डर गए थे, ऐसे डर गए थे, सहम गए थे, शहर नज़दीक था फिर भी हम डर गए थे। हमने कहा मुझको हमको खा ही ना ले, अब ऐसे सुन रहे थे ना ये डायन खा लेता है, छोटे थे इसलिए फिर वैसे ही उस हम सुन रहे थे वो डायन खा लेगा। फिर हम वो, वो कोई बड़ा शख्स आया, मतलब आया और हमको शहर तक पहुंचाया। मतलब हमको ऐसी डर लग गई थी कि हमको मतलब जहाँ घर से जाने का नाम नहीं ले रहे थे हम, ऐसी डर लग गई थी। वैसे आप बता दें कमेंट में कि ये डायन वगैरह होते हैं नहीं है, मतलब ये आपको वाक़या सच्चा बता रहा हूँ भाई आपको, अभी मेरे जहन में अभी तक ये वाक़या मौजूद है।
अभी मुझे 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 समझ में आ गई है तुम्हारी बात, क्या माजरा हुआ था, इसका जो खुलासा है वो मैं करना चाहूँगा, कर सकता हूँ?
हाँ। हाँ थोड़ा सा हाँ करो करो भाई, आपको इजाज़त है।
आप रोज़ वहाँ लेने जाते थे टिक्की, उन घर वालों का रवैया आपके साथ अच्छा था या बुरा?
हाँ। हमारे साथ अच्छा था भाई, गरीब थे, हाँ गरीब थे, गरीब थे, उनको उनके बड़े हमसे कोई मुंह नहीं लगाते थे, औरतें थी।
हंसते थे आपके साथ? जहाँ तक मुझे ये समझ में आ रहा है उन्होंने आपको मतलब आप वापस ना हो रोटी लेने के लिए इसलिए आपको ऐसे किया होगा।
हाँ ये ऐसे नहीं किया है क्योंकि वो शहर शहर आ रहे शहर, उनको क्या पता कि हम मैं हम अंदर बैठे हुए थे, उनको क्या पता। आप ये
नहीं वो सब मतलब लोगों ने सुना ना ये डाइट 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 भूल हो गया ना,
हाँ ना हाँ ना वो पड़ोसी भी घर वाले आ गए ना इधर, आप समझ क्यों नहीं रहे हो।
इतना डर,
हाँ डर गए थे, उसने कहा डायन है वो खा रहा है मुझ मेरे ऊपर झपट दिया उसने, फिर हम भी डर गए थे, सहम गए थे, फिर हम भी वहाँ पर बैठ गए, समझ रहे हो ना।
वो कोई पागल होगी, कोई पागल इंसान होगा।
हाँ का या मैं तो कह रहा हूँ ना उस पर उसने कोई मतलब दरख्त के ऊपर कोई चीज़ हिलता हुआ देखा या उस वो डर गई। औरत है ना औरत ज़्यादा डरती है आपको पता है।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ गली भी ऐसा था सुनसान।
पुराने वक्त जैसा।
वो हाँ आप जाते थे ना आप कहते कि मैं इस गली में कभी दोबारा नहीं आऊँ। एक और वाक़या भी है मेरे पास फिर अगले वीडियो में इंशाल्लाह आपको बयानेंगे।
अगले एपिसोड में अभी सात मिनट का हो गया ये।
बस आप इसको आप कमेंट में बता दें कि डाइन वगैरह होते हैं नहीं होते हैं।
नहीं, ये कहानी आपको इंटरेस्टिंग लगी तो यार प्लीज़ लाइक कर दो, क्योंकि कमेंट कर दो अगले वीडियो के लिए, फिर हिम्मत आती है बनाने में।
हाँ यार व्यूज़ सब्सक्राइब कर दो देखो इसको समझ रहे हैं ना आपको आपको शायद आपको मालूम हो कि डायन होते हैं तो आप कमेंट में बताएँ कि आप आपके साथ कोई वाक़या हुए थे हमारे साथ शेयर करें भाई शेयर करें आप हमारे साथ।
बिल्कुल बिल्कुल। और हम अपने चैनल के तवस्सुत से ये वीडियोस आपके लिए बनाते रहेंगे नए नए टॉपिक्स आपके लिए लाते रहेंगे। आपका फ़र्ज़ बनता है कि अपने दोस्तों के साथ हमारे वीडियोस को लाजमी शेयर कीजिए, ठीक है ना, क्योंकि उससे व्यूज़ आएंगे और हम फिर हिम्मत आएगी बनाने की।
हाँ।
ऐसे यार व्यू नहीं आएंगे तो दिल कहेगा क्यों बना यार, कोई सपोर्ट ही नहीं है।
हाँ।
तो भाई ज़रूर सपोर्ट कीजिए।